दो दोस्त जो कट्टर दुश्मन बन गए, बॉस सलार पार्ट टू का इंतज़ार अभी से शुरू कर दिया है मैंने।
दोस्तों सलार का सेकंड ट्रेलर रिलीज हो चुका है और सलार के ट्रेलर को देखकर पूरा इंडिया प्रभास का दीवाना हो गया है। दोस्तों देखते हैं Filmy Indian के वीडियो को और जानते हैं दीक्षा शर्मा ने सलार के ट्रेलर के बारे में क्या कहा है।
हार के जीतने वाले को बाजीगर कहते हैं, बोला तो शाहरुख खान ने था, लेकिन इस्तेमाल किसी और ने कर लिया है। प्रभास की फिल्म सलार अनडाउटेडली 2023 के कैलेंडर का सबसे स्पेशल दिन होगा वो, जब ये फिल्म थिएटर में फेस्टिवल बन के आएगी। लेकिन सच बोलूं, ट्रेलर देखने के बाद पूरे दो दिन लग गए थे मुझे वापस इस फिल्म पर भरोसा करने के लिए। जो एक्सपेक्टेशन थी के जी एफ चैप्टर टू के बाद सलार के डायरेक्टर प्रशांत नील से, उन्होंने उसका लेवल काफी नीचे गिरा दिया था। लेकिन आज सिर्फ दो मिनट में ऐसा गेम बदला है कि यकीन मानो इस फिल्म को देखने के लिए कुछ भी करने को तैयार हूँ मैं। सलार एक्शन ट्रेलर जैसा नाम वैसा काम, एकदम आउट ऑफ सिलेबस वाली चीज बनाई है। इंडियन सिनेमा बोलूं या फिर हॉलीवुड इंटरनेशनल लेवल कंफ्यूज्ड। जैसे केजीएफ के बाद दिमाग में कोलार गोल्ड फील्ड का एक फोटो सेट हो गया है ना, ठीक वैसे आज खानसार की दुनिया दिमाग में बनना शुरू हो गई है। सबसे बड़ी शिकायत ट्रेलर वन से प्रभास के लुक को लेकर, उसको चुटकियों में खत्म कर दिया मास्टरमाइंड प्रशांत नील ने। पिछली बार सबने बोला था सलार प्रभास की फिल्म तो नहीं लग रही, उल्टा पृथ्वीराज पूरा स्क्रीन टाइम छीन के ले गए थे। इस बार सब कुछ बदल चुका है। यकीन मानो बाहुबली के बाद पहली बार प्रभास को देखकर वही पैन इंडिया चैंपियन स्टार वाली फीलिंग्स आ रही हैं। वो स्क्रीन प्रेजेंस जिसके सामने बाकी एक्टर्स फिल्म के छोटे बच्चे लगने लगते हैं, वो वापस आ चुका है। प्रभास का कमबैक तो अब शुरू होगा। सलार जो फील होना चाहिए इस नाम को सुनकर आज पहली बार प्रभास को देखकर वैसा ही महसूस हो रहा है मुझे सच में। फिल्म को जब अडल्ट सर्टिफिकेट मिला था तो कुछ लोग सोच रहे थे सिर्फ एवे ही फैशन के लिए सलार के मेकर्स ने ए सर्टिफिकेट पकड़ लिया होगा हाइप बनाने के लिए। लेकिन बॉस आज दो मिनट का एक्शन देखने के बाद समझ आ रहा है क्यों सेंसर बोर्ड चाहता है कि इस फिल्म को बच्चों से दूर रखा जाए। प्रभास का वो कॉन्फिडेंस वाला अवतार इस बैक सर, जिसके लिए इंडियन सिनेमा बिल्कुल रेडी नहीं है। ऐसे खतरनाक एक्शन सीन्स बनाए हैं जो थिएटर को स्टेडियम में बदल देंगे। प्रभास का ट्रांसफॉर्मेशन जबरदस्त लग रहा है इस बार। एक वो नॉर्मल सीधा साधा कॉमेडी वाला साइड भी दिख रहा है, तो दूसरी तरफ मोस्ट वायलेंट मैन क्यों बोला गया वो भी समझ आ रहा है। एग्री करना पड़ेगा आपको, काफी टाइम बाद प्रभास की परफॉर्मेंस में इतना वेरिएशन देखने को मिल रहा है जिसका इंतजार पब्लिक को बाहुबली के बाद से ही है। और सोचो जब ये न्यूक्लियर बॉम्ब प्रशांत नील जैसे जीनियस के हाथों में आएगा तो बॉक्स ऑफिस पर ऐसा ब्लास्ट होगा जिसके सामने वर्ल्ड वॉर भी शर्मा जाए। प्रशांत नील को नंबर वन डायरेक्टर क्यों बोला जाता है? किसी नॉर्मल सीन को लार्जर देन लाइफ बना के प्रेजेंट करने में उसका सबूत ये ट्रेलर नंबर टू साफ साफ देता है। सबसे बेस्ट चीज़ मुझे ट्रेलर देखने के बाद ये लगी कि सलार एक सिंपल एक्शन थ्रिलर नहीं होने वाली जो सिर्फ मारपीट के दम पर पब्लिक को खुश करती है। सलार हंड्रेड परसेंट एक स्ट्रॉन्ग स्टोरी ड्रिवन सिनेमा होने वाला है, जिस तरीके से एक फ्लैशबैक कहानी सुना के ट्रेलर को शुरू किया गया। अंदर बहुत सारा सस्पेंस, मिस्ट्री और ज़बरदस्त धोखेबाजी का गेम होने वाला है जो ऑडियंस का दिमाग हिला के रख देगा। पृथ्वीराज ने एक इंटरव्यू में खुद बोला है सलार की कहानी famous Hollywood show Game of Thrones के जैसी टेढ़ी मेढ़ी होने वाली है। और जिस लाइन के साथ ट्रेलर टू को खत्म किया है, दो दोस्त जो कट्टर दुश्मन बन गए, बॉस सलार पार्ट टू का इंतजार अभी से शुरू कर दिया है मैंने।
थोड़ा और एक्साइटमेंट चाहिए ना आपको अगर, तो मेरा एक दूसरा वीडियो देखना जो सलार का कनेक्शन बाहुबली के साथ कैसे है वो समझाता है। हंड्रेड परसेंट गारंटी देती हूँ दिमाग हिल जाएगा आपका उस वीडियो को देखने के बाद। और देखो नील साहब चाहे कुछ भी बोल दें, लेकिन मुझे ऐसा लगता है कि कहीं ना कहीं इस कहानी का कोई लिंक के जी एफ के साथ तो पक्का जुड़ा है। Rocky the monster plus dinosaur Salaar, ये जोड़ी एक सौ एक परसेंट साथ आएगी, इस बात का यकीन है मुझे। ट्रेलर टू के बाद और ज्यादा चाहती हूँ मैं कि ये फेस ऑफ हो जाए किसी भी तरह, पूरा इंडियन सिनेमा बदल जाएगा। देखो कोई कुछ भी बोले, सलार का सेकंड ट्रेलर सच में वही चीज़ है जिसकी एक्सपेक्टेशन लोग ओरिजिनल ट्रेलर के साथ जोड़कर बैठे थे। एकदम टॉप लेवल का प्रेजेंटेशन है इस बार। प्रभास फ्रंट से लीड कर रहे हैं, पूरा गेम डोमिनेट कर रहे हैं और Prashanth Neel magic full power में है। अब अगर ये सेम चीज़ दो मिनट की जगह दो घंटे में कन्वर्ट हो गई तो बॉस के जी एफ टू के बॉक्स ऑफिस नंबर तो कुछ भी नहीं थे। सलार ऐसा पागलपन लेकर आएगी थिएटर्स में जिसके सामने हजार करोड़ की फिनिश लाइन दूसरी फिल्मों के लिए वो प्रभास के लिए रेस स्टार्ट करने जैसा होगा। बूम। बाकी वीडियो में कुछ पसंद आया हो या फिर कुछ शिकायत करनी हो तो मैं आपको इंस्टाग्राम पे भी मिल जाऊंगी, वरना थोड़ा सा इंतजार करिए, मिलूंगी आपसे अगले वीडियो में।
दोस्तों सलार के तूफान में सारे रिकॉर्ड टूटने वाले हैं और बाहुबली के बाद प्रभास की Salaar movie all time blockbuster होने वाली है।